अब मैं आपको ये तो पर्पज़ हो गया हमारा, अब प्रोसीजर हम कैसे करते हैं और कब करते हैं इसके बारे में बताऊंगी। तो पहले तो कब किया जाता है, पूरे पीरियड की साइकिल के दौरान ज़्यादातर केसेस में अगर आपकी जो पीरियड साइकिल है वो रेगुलर है तो पीरियड ख़त्म होने के बाद में छठवें से आठवें नौवें दिन के बीच में आपका डॉक्टर आपको ये प्रोसीजर एडवाइस करेगा। अगर आपके पीरियड्स इरेगुलर आते हैं तो जो ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड है आपके केस में उसके हिसाब से कौन से डे में फिक्स होगा वो आपके डॉक्टर बताएंगे। एंड अगर कोई फीमेल मीनोपॉजल है, मतलब अगर उसको उसके बाद कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो कभी भी किया जा सकता है। तो ये तो कब करना है वो है। उसके बाद में अगर आपका प्लान किया है कि hysteroscopy हमें करना है तो आपके बेसिक इन्वेस्टिगेशंस किए जाएंगे। अगर आपका वो ठीक आने चाहिए। उसके अलावा अगर आपको कोई कोमॉर्बिडिटी है, जैसे कि कोई लॉन्ग स्टैंडिंग बीमारी है, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, थायराइड, तो उनके टेस्ट कराएंगे। अगर वो ज़्यादा आता है या अनकंट्रोल्ड होता है तो पहले उसको ठीक किया जाता है, उसके बाद hysteroscopy करी जाती है, because ये अंडर एनेस्थीसिया प्रोसीजर होता है इसलिए। अब हम प्रोसीजर पे आते हैं कि प्रोसीजर करा कैसे जाता है। पहली चीज़ तो ये डे केयर प्रोसीजर होता है, इसमें बहुत लॉन्ग टाइम एडमिशन की ज़रूरत नहीं होती है। सिंगल डे का प्रोसीजर होता है, सुबह आपको एडमिट किया जाएगा और by evening you will be discharge. तो ये पेनलेस प्रोसीजर होता है क्योंकि एनेस्थीसिया में किया जाता है, है ना। अब प्रोसीजर एग्जैक्टली कैसे करते हैं, आपको एनेस्थीसिया दिया जाएगा जो कि पूरी पूरी तरह से बेहोश किया जाता है, आपको कुछ पता नहीं चलता है प्रोसीजर में। इसमें एक लंबी सी ट्यूब होती है जिसके एंड पे एक लाइट सोर्स होता है और एक कैमरा अटैच होता है। ये आपके वजाइना से इसको इंट्रोड्यूस करते हैं, थ्रू सर्विक्स हम यूट्रस के अंदर जाते हैं। जब यूट्रस के अंदर पहुंचते हैं तो उसके चारों वॉल्स को ऑब्जर्व किया जाता है विद कैमरा, जिसकी रिकॉर्डिंग हमें मॉनिटर पे दिखती है। तो हम सारे स्ट्रक्चर्स अंदर के देख सकते हैं, वहाँ क्या प्रॉब्लम है, अगर आ, कुछ एडेशंस हैं तो उसको काट के ठीक किया जाता है। यूट्रस की कुछ प्रॉब्लम है, एनाटॉमिकल प्रॉब्लम है, उसको भी ठीक करते हैं। कोई पॉलिप दिख रहा है तो उसको भी काट के निकाल दिया जाता है और आपका यूट्रस इंटरनली बिल्कुल ठीक करने की कोशिश की जाती है। एक बार प्रोसीजर होने के बाद में हम इंस्ट्रूमेंट्स बाहर निकाल लेते हैं और फिर उसके आपके बा, उसके बाद आपको तीन से चार घंटे तक रिकवरी में रखते हैं और उसके बाद में आप बिल्कुल ठीक महसूस करते हो। हल्का फुल्का पेन हो सकता है उसके बाद एक दिन दो दिन, लेकिन अदरवाइज़ एवरीथिंग बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। अगर इन प्रोसीजर्स में कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जिसके अंदर जैसे कि अगर कोई करेक्शन करना है, जैसे अगर यूट्रस के बीच में कोई सेप्टम है उसको यूट्राइन सेप्टम बोलते हैं, या यूट्रस के स्ट्रक्चर में कुछ प्रॉब्लम है जिसको काट के हमें ठीक करना है, या अंदर बहुत डेंस एडेशंस है जिसको एशरमैन सिंड्रोम बोलते हैं, अगर हमको उसको ठीक करना होता है। उसके अलावा एक और प्रोसीजर होता है जब हमें hysteroscopy के साथ में आपकी जो फेलोपियन ट्यूब्स है उसकी पेटेंसी चेक करनी होती है, तब भी हमें इसके साथ hysteroscopy के साथ एक और प्रोसीजर ऐड करना पड़ता है साथ में ही, उसको हम लैप्रोस्कोपी बोलते हैं। ये लैप्रोस्कोपी जो है इसके लिए हमें पेट से कुछ छोटे छोटे इंसिजन्स देके और पेट से हमें एक इंस्ट्रूमेंट मतलब टेलीस्कोप डालना पड़ता है, जिससे कि हम अंदर से हमने हिस्ट्रोस्कोप डाला, ऊपर से लैप्रोस्कोप डाला, तो हम दोनों तरफ से यूट्रस और ट्यूब्स को ऑब्जर्व करके उसको करेक्ट कर सकते हैं। लैप्रोस्कोपी के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो मैं अगले वीडियो में आपको इसके बारे में समझाऊंगी। ये प्रोसीजर भी कभी-कभी करना पड़ता है, सो ये हर एक में नहीं ज़रूरत होती है, किसी-किसी में ज़रूरत होती है। सो ये प्रोसीजर एक्चुअली में बिल्कुल आ, सेफ होता है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि इसकी hysteroscopy की रिस्क क्या-क्या हैं। ये आइडियली स्पीकिंग बड़ा सेफ प्रोसीजर होता है और इसमें बहुत कम रिस्क इन्वॉल्व होती हैं। पहली चीज़ जो है वो कि ये सेफेस्ट प्रोसीजर है, सर्जिकल है बट सेफेस्ट है। तो इसके जो रिस्क होते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम एनेस्थीसिया, जो जनरल एनेस्थीसिया की रिस्क होती हैं वो हैं, बट वो बहुत कम केसेस में होती है। दूसरा जो इसमें रिस्क इन्वॉल्व है, कभी-कभी कुछ पेशेंट्स में इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं। तीसरा, कभी-कभी थोड़ा ब्लीडिंग के चांसेस होते हैं, कुछ यूट्राइन या सर्वाइकल इंजरी के चांसेस होते हैं। और उसके अलावा इसमें कभी-कभी जो है, जो हम मीडिया यूज़ करते हैं, अगर कोई सर्जिकल करेक्शन करना पड़ता है तो जो हम प्रोसीजर के टाइम एक फ्लूइड इंसर्ट करते हैं यूट्रस के अंदर, बहुत ही रेयरली कभी-कभी उसके एलर्जिक रिएक्शन के चांसेस होते हैं। बट ये जो रिस्क मैं आपको बता रही हूँ बहुत रेयर होते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस में approximately 85 to 90% of cases में कुछ भी नहीं होता है। रादर 95 बोलूँ तो भी गलत नहीं है, बहुत सेफ प्रोसीजर है। Now coming to last point is recovery. ये बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है और इसकी रिकवरी भी बहुत फास्ट होती है। एक से दो दिन में you will feel better and even आप अपना रूटीन जो uh, काम है वो भी रिज्यूम कर सकते हैं। कभी-कभी ऑपरेटिव hysteroscopy जिसके अंदर हम कटिंग करते हैं या कुछ करेक्शंस करते हैं, उस कंडीशन में थोड़ा सा डिलेड रिकवरी हो सकता है अबाउट पाँच से सात दिन का, बट वो भी बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है एंड आपको कुछ भी वीकनेस या कुछ फील नहीं होती है। सो, अगर आपको डॉक्टर ने सजेस्ट किया है कि आपके जो भी ट्रीटमेंट चल रहे हैं या आपकी प्रॉब्लम्स के केसेस में hysteroscopy करनी है तो आप बिल्कुल आराम से प्रोसीजर करवाइए और अपना ट्रीटमेंट कंप्लीट कराइए। इसमें बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है।
Hysteroscopy के पांच इंपॉर्टेंट इंडिकेशंस जिसमें वो करना पड़ता है। पहला है इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट में, दूसरा अगर आपको एबनॉर्मल यूट्राइन ब्लीडिंग है, तीसरा अगर आपका यूट्रस में कुछ स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी है, चौथा आपका अगर मान लो आपने कॉपर टी लगवाया है और वो कहीं फंस गया है जाके तो उसको निकालने के लिए, और पांचवा जो है अगर आपका मिसकैरेज हुआ है और कुछ टिश्यूज़ अंदर रह गए हैं और निकल नहीं पा रहे हैं तो उनको निकालने के लिए। ये पांच इंडिकेशंस होते हैं hysteroscopy के।